Hello everyone, welcome to the Career Anvil. दोस्तों आज मैं हाजिर हूँ डे 14 के टू डू लिस्ट के साथ। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आ, सबसे पहले मैं माफ़ी चाहूँगा कि बीच में मैं आ, अपने कंटिन्यूटी को ब्रेक कर दिया था कुछ कारणवश। तो आज से फिर मैं रिज्यूम कर रहा हूँ इस टू डू लिस्ट को। और 20 डेज़ का हम लोगों ने जो टारगेट लिया था वो 20 डेज़ कंप्लीट करने के बाद हम लोग फिर कुछ दूसरा करते हैं, मतलब कि कुछ दूसरा टू डू लिस्ट को शुरू करते हैं एग्ज़ाम्स को टारगेट करके। क्योंकि जैसे कि अभी आपको पता है कि आरबीआई असिस्टेंट का भी नोटिफिकेशन आया है, ठीक है, फिर एसबीआई क्लर्क आने ही वाली है, ठीक है। तो इन सबों को मद्देनज़र रखते हुए और भी टू डू लिस्ट करेंगे। ये तो आपका E S I C U D C के लिए चल रहा था स्पेशली, ओके। चलिए फिर देखिए, हमेशा की तरह हमारा जो टू डू लिस्ट था, ठीक है, वो पाँच से स्टार्ट होता था हम लोगों का, ठीक है। तो एज़ यूजुअल पाँच से छः बजे तक हम लोग वन टू फिफ्टी के स्क्वायर्स रिवीजन करेंगे, चार्ट रिवीजन जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। वन टू थर्टी के cubes and tables up to twenty five, then alpha numeric series. Alpha numeric series, अगर इन सब चीज़ों को समझने में आपको दिक्कत हो रही हो कि कौन से अल्फ़ा न्यूमेरिक सीरीज़ की बात कर रहा हूँ, कौन से चार्ट की, तो आप मेरे पहले डे वन वाला टू डू लिस्ट का वीडियो देख सकते हो, उसमें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन करके बताया है, ओके। जो लोग नए देख रहे होंगे, नए जुड़े होंगे हमारे साथ। तो उसके बाद फिर देखिए छः बजे से सात बजे तक हम लोगों का जनरल अवेयरनेस का सेशन हम लोग करेंगे, मतलब देखेंगे, जिसमें कि हम डेली या फिर वीकली जैसे भी आपको सुविधा हो, ठीक है, तो वो हम कंप्लीट करेंगे, ओके। उसके साथ साथ हम स्टैटिक जीके को भी लेके चल रहे हैं, क्योंकि देखिए E S I C U D C में आपका है कि स्टैटिक जीके का बहुत रोल रहता है, ठीक है। और ख़ास करके देखिए स्टैटिक जीके में भी उन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान देंगे दोस्तों, जैसे कि जो करंट से रिलेटेड हो, ठीक है, जैसे कि करंट से रिलेटेड कोई भी कंट्री हो गई, ठीक है, उसकी करेंसी क्या हो गई, उसकी कैपिटल क्या हो गई, ठीक है, तो उस पर ज़्यादा फोकस करेंगे। बट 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 देखिए जनरल अवेयरनेस के साथ साथ कंट्री एंड करेंसी भी हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। तो आज आप country and currency static GK में पढ़ोगे, ओके। तो ये एक घंटे का हम लोगों का चलेगा, छः से सात। उसके बाद नौ से ग्यारह हम लोगों का स्पीड मैथ का सेशन चलता था, जिसमें कि हम सिंप्लीफिकेशन दस करते थे, number series wrong plus missing पाँच पाँच, ठीक है, क्वाड्रेटिक के पाँच क्वेश्चंस और डीआई के दो सेट्स, ठीक है। बारह से डेढ़ बजे तक अरिथमेटिक आज हम देखेंगे, जिसमें आज हम लोग करेंगे पार्टनरशिप, ओके।
तो हम लोग पार्टनरशिप करेंगे। उसके बाद फिर ढाई बजे से यानी कि टू थर्टी पी एम से लेके फाइव पी एम तक हम रीजनिंग करेंगे, जिसमें कि पज़ल प्रैक्टिस करेंगे तीन सेट और एक ब्लड रिलेशन के सेट करेंगे। दोस्तों देखिए यहाँ पे टाइमिंग ये ज़्यादा है, ढाई से लेके पाँच बजे तक। तो ये देखिए आपको लग रहा होगा कि इतने टाइमिंग में बस ये थोड़ी सी चीज़ें करनी है हमें। तो देखिए मैं एक चीज़ अगले स्लाइड में बताता हूँ, अभी के लिए ये अपने दिमाग में रखिए, बाकी चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। देखिए सात से आठ हम लोगों को इंग्लिश ग्रामर करना था, जिसमें आज हम सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट करेंगे, ठीक है। और उसके बाद फिर देखिए नौ से साढ़े दस तक हम लोगों का रिवीजन चलता था। तो इस दरमियान आप अगर चाहो तो या तो आप रिवीजन कर सकते हो या फिर फुल लेंथ मॉक दे सकते हो, ओके। अब देखिए यहाँ पे पिछले स्लाइड में मैंने जो बात किया था आपसे कि ये जो गैपिंग है यहाँ पे, ओके, ये वाली जो गैपिंग है, ठीक है, ढाई से लेकर के पाँच बजे तक, जिसमें रीजनिंग हम लोग आ, करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि एक घंटे का फुल लेंथ मॉक लगा सकते हो, बाकी रात वाली जो टाइम है ये वाली, ठीक है, ये वाली, तो यहाँ पे आप रिवीजन कर सकते हो या फिर इसका एनालिसिस कर सकते हो। देखिए जब भी आपको सुविधा हो रहा हो, मिल रहा हो, ठीक है, उस अकॉर्डिंग आप अपना यूटिलाइज़ करो टाइम को और एक फुल लेंथ मॉक अच्छे से फ्रेश माइंड के साथ और एकदम एग्जामिनेशन वाले इंटरफेस के साथ, ठीक है, आपको देना है। उसके बाद दोस्तों मॉक्स का स्कोर भी आप शेयर करना कमेंट सेक्शन में, ओके, हमारे साथ। फिर हम लोग और भी अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे कि कहाँ लैक हो रही है चीज़ें। और इवन आप अगर आपको कोई भी चीज़ की ज़रूरत हो, जैसे कि इंग्लिश में अगर प्रैक्टिस सेशन की ज़रूरत हो या फिर जीए में या फिर किसी भी चीज़ की, तो आप कमेंट करना, तो उसका एक playlist मैं बनाऊंगा, ठीक है, उस, उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से रिलेटेड, ओके, या फिर जो कोई भी पर्टिकुलर टॉपिक आपको पढ़ने की ज़रूरत होगी, ठीक है। और बाकी इंग्लिश ग्रामर सेक्शन के लिए कुछ वीडियोस मैंने बनाए हैं और Banking Awareness के लिए भी, तो आप वहाँ भी रेफ़र कर सकते हो, ठीक है। और भी कुछ अगर आपको चाहिए होगा पर्टिकुलर टॉपिक का वीडियो, तो आप मुझे कमेंट करना। और ये मॉक्स का स्कोर आप ज़रूर शेयर करना हमारे साथ, ठीक है, ताकि एक कंपटीशन का सेंस आए, ठीक है।
तो ये है आज का। उसके बाद फिर चलिए सोर्सेज़ की बात कर लें कि कहाँ कहाँ हम, और ये रही देखिए हमारे सोर्सेज करंट अफेयर्स के लिए आपको चीज़ें पता है, मैंने ऑलरेडी पहले भी बताया है, तो आप यहाँ से देख सकते हो। ओके, रीडिंग के लिए। और हाँ, रीडिंग के लिए एक मैं और बात बता रहा हूँ दोस्तों कि देखिए जो लोग नए जुड़े हैं या फिर जिन लोगों को पता नहीं है, मैंने पिछले सेशन में मतलब कि दो तीन दिन पहले एक वीडियो शॉर्ट अपलोड किया है जिसमें रीडिंग के लिए कुछ सोर्सेज मैंने बताए हैं, इंक्लूडिंग नॉवेल्स। जैसे जो लोग नॉवेल पढ़ना पसंद करते हैं, न्यूज़पेपर नहीं, जिनको बोरिंग लगती है उनके लिए, ठीक है, मतलब बिगिनर्स के लिए अच्छे से मैंने सोर्सेज बताए कि कौन से अगर नॉवेल से अगर आप स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो तो कौन से नॉवेल पढ़ सकते हो, या फिर न्यूज़पेपर या फिर वेबसाइट्स भी मैंने डिस्कस किए हैं, तो वो आप वीडियो देख लेना जिनको ज़रूरत पड़े तो। ओके, चलिए फिर मिलते हैं अगले दिन अगले todolist के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।